हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप आर्य आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने YouTube चैनल जड़ी बूटी और Garden Gyan में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार मिर्च के पौधे को गमले में लगा सकते हैं। दोस्तों, ये आपके सामने छोटे छः इंची के गमले रखे हुए हैं और इनमें मैं पौधा लगाऊंगा। और मैंने जो मिट्टी का मिश्रण लिया है वो लिया है सत्तर प्रतिशत तो नॉर्मल गार्डन सॉइल और उसमें तीस प्रतिशत मैंने सड़ी हुई गोबर की खाद डाली है। दोस्तों, ये मिश्रण आप करके मिट्टी बिल्कुल आपकी पोली होनी चाहिए। और आपने जो पौध निकाल रखी है, देखिए मेरी पौध निकली हुई, उसको गमले में बीचों बीच रख के और चारों तरफ से मिट्टी ढक के और उसको थोड़ा बीच से दबा दें, जिससे इसके अंदर की सारी हवा जो है वो निकल जाए और यदि थोड़ी बहुत बचे तो जब हम पानी डालें तो वो बिल्कुल क्लियर हो जाए। तो दोस्तों, इस प्रकार से बीच में लगा दें। दोस्तों, यदि आपके पास गोबर की खाद उपलब्ध नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप लीफ कंपोस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने दूसरा जो गमला है उसमें भी गड्ढा कर लिया है और इसी प्रकार से हमारी जो दूसरी पौध थी उसको भी इसके बीचों बीच जो है वो रख करके और चारों तरफ से मिट्टी से दबा करके और सेट कर देना है। तो दोस्तों, मिट्टी से सेट होने के बाद में बस आपको पानी देना है और आपकी जो पौध लगाने की प्रक्रिया है, जो आपका पौधा लगाने का जो ये कार्य था वो संपन्न हुआ। अब इसके बाद हमें इसके अंदर पानी दे देना है। दोस्तों, पौधे की ग्रोथ जो होती है वो डिपेंड करती है मिट्टी के ऊपर। ये मेरी जो मिट्टी है ये बड़ी ही उपजाऊ और पानी को होल्ड करके रखने वाली है, लेकिन यदि आपके पास थोड़ी बलुई मिट्टी है या इस प्रकार की मिट्टी है जो पानी को कम देर तक रोक सकती है, उसको जल्दी पानी चाहिए, तो उस स्थिति में आपको बार-बार पानी डालना पड़ता है। लेकिन ये इस स्थिति में है ये मिट्टी मेरी कि यदि मैंने आज पानी डालकर यदि कल ना डाला तो मेरे जो मिर्च के पौधे हैं वो सूखेंगे नहीं। दोस्तों, ये पानी डाल के आप इसको एक दिन के लिए अवश्य छाया में रखें और अगले दिन ऐसे स्थान पर रखें जहां इसके ऊपर तीन से चार घंटे ही धूप आए और वो भी मॉर्निंग की, इससे ज़्यादा धूप ना आए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं।